Hello everyone, so welcome to my channel Academy Villa. I am Ashutosh and let's begin today's class. So आज की जो वीडियो है उसमें मैं Class-11 की जो इंग्लिश की बुक है उसके Question Answers की सीरीज चल रही है, उसमें आज Chapter 3 को हम डिस्कस करेंगे जिसका नाम है A snake in the Grass. तो इस चैप्टर के जो Question Answers है मैंने आपके लिए यहाँ पे टाइप कर लिए हैं और आपको साथ मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो एक एक करते ही सारे के क्वेश्चन को हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि why did the cyclist ring the bell. देखिए, अ, इस कहानी को अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके अपने उस वीडियो को आप देख सकते हैं, जिससे आपके इस वी-, अ, इस चैप्टर के बारे में आपको, अ, थॉरली, अ, नॉलेज हो जाएगी। तो इसमें कहा जा रहा है कि जो, अ, साइकिलिस्ट था, जो साइकिल पे इंसान आया था, उसने बेल क्यों बजाई। The cyclist had seen a cobra getting into a bungalow, he rang the bell to warn the inmates to be careful. Inmates का मतलब होता है जो घर में निवासी हैं, घर के निवासी, उनके बारे में इनमेट्स कहा जाता है। तो आंसर है कि जो साइकिलिस्ट था ना, वहाँ से गुजर रहा था तो घर में देखा, मतलब उसने देखा कि एक जो कोबरा सांप जो था वो उस बंगला में है ना, बंगलों में इंटर हो रहा था, इसलिए उसने घंटी बजाई। अगला क्वेश्चन है कि वाई डिड दासा, दासा या फिर दास बोल लीजिए, why did Das say there is no cobra. Das जो था उनके नौकर था, है ना, तो उसने ऐसा क्यों बोला कि भाई यहाँ पे कोई सांप नहीं है। तो Das said there was no snake because he did not like to be disturbed in his sleep. जाहिर सी बात है वो जब सो रहा था तो उसको सोते हुए उठाया उन लोगों ने, घर के जो लोग थे, इनमेट्स थे, कि दास भाई देखो जाके, अ, सांप घुसा है, जल्दी जाके उसे ढूंढो और मारो, भगाओ यहाँ से। तो दास ने बोला कि, अ, मतलब जाहिर सी बात है वो डिस्टर्ब नहीं होना चाहता था अपने नींद से, तो इसीलिए उसने कहा कि यहाँ कोई सांप वाप नहीं है, आप लोग जाओ। तीसरा क्वेश्चन है कि what happens when someone wakes up you, wakes you up and asks you to do something. जाहिर सी बात है आपसे अगर कोई पूछता है जगा के कि ये काम कर दो तो आपको कैसा लगेगा, तो obviously I will feel irritated, हमें मतलब चिड़चिड़ापन होगा कि भाई मैं नहीं कर रहा, है ना। अगला क्वेश्चन है कि what fault did the people find with Das, है ना, कि, अ, उसके में क्या गलती थी, दास में क्या गलती थी, लोगों ने ऐसा क्या पाया कि उसके में एक गलती थी उसकी। तो आंसर है कि people said that Das was the laziest servant, he did not keep the surrounding tidy. यानी कि लोगों का कहना ये था भाई कि जो दास है ना ये, अ, अपने सराउंडिंग को क्लीन नहीं रखता, टीडी यानी कि स्वच्छ नहीं रखता, और बहुत लेजी इंसान है, बहुत लेजी नौकर है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि do you find fault with a person who refuses to do what you want him to do. तो इसमें क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि क्या आप उस व्यक्ति में दोष निकालते हो जो वह काम नहीं करता है जो आप उससे करने के लिए कहते हो। तो ऑब्वियसली ये सबका ही नेचर है, हमेशा इंसान ऐसे ही करता है कि आप, आपने कुछ काम करने को कहा, अगर वो नहीं कहता, अगर वो नहीं करता है तो ऑब्वियसली आप ये कहोगे उससे बुरा भला बोल के उसका उसमें दोष निकालोगे। तो आंसर यस आई डू, अगर आप नहीं करते हैं तो आप नो लिख दीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन है व्हाट वाज दास डिफेंस। अब भाई अपने बचाव के पक्ष में दास ने क्या बोला। तो Das said he had been asking for a grass cutter for months but he did not get any, so he could not cut the grass. देखो भाई जब लोगों ने बोलना शुरू किया कि भाई दास तेरी वजह से सांप घर में घुसा है, तूने साफ सफाई नहीं रखी इसलिए ऐसा हुआ है, तो दास ने बोला कि भाई देखिए ऐसा है, मैं महीनों से आप लोगों से बोल रहा था कि मुझे ग्रास कटर ला के दे दो, मैं घास वगैरह काट दूँ, आपने ऐसा नहीं किया तो इसलिए मैंने घास नहीं काटी, जाहिर सी बात है। तो इस तरीके से उसने अपना बचाव किया। सातवां question, why, what does with cynical air means. मतलब इसमें बोला जा रहा है कि जो साइनिकल एयर यानी कि व्यंग्यात्मक भाव के साथ, with cynical air, with cynical air का मतलब है व्यंग्यात्मक भाव के साथ, इसका क्या अर्थ है, राइट। तो here this means that Das was not convinced that there was a cobra in the grass, यानी कि इसका मतलब ये है कि व्यंग्य भाव में, व्यंग्य के भाव में दास ने ऐसा क्या बोला कि लोगों को समझाना चाहता था कि भाई यहाँ पे इस घास में कोई भी कोबरा नहीं है। अगला question, why did the college boy quote statistics. मतलब इसका क्वेश्चन का हिंदी ये है, मतलब ये है कि जो कॉलेज के लड़के थे वहाँ पे जो जुड़ गए थे, मतलब आ, सारी भीड़ इकट्ठी हो गई थी, उसमें कुछ कॉलेज के बच्चे भी थे, तो भाई आंकड़े क्यों गिनने लगे। स्टैटिस्टिक्स मतलब ये बताने लगे कि इतने लोगों की जान आ, को हानि पहुँच रहा है सांपों से, इतना आंकड़ा है ये वगैरह, तो ऐसा क्यों करने लगे। तो he wanted to give an authentic proof, जाहिर सी बात है वो जाना देना चाहता था, लोगों को समझाना चाहता है कि भाई देखो भाई हम फुल प्रूफ के साथ बता रहे हैं कि इतने लोगों की मृत्यु हो रही है, ये हो रहा है, तो proof that the cobra was deadly. और वो बताना भी ये भी चाहते थे कि भाई देखो कोबरा जो है ना बहुत खतरनाक होता है, and it could bite and kill, मार भी सकता है काट के, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, what made the mother nearly nearly scream. तो भाई जो माता जी थी उस घर की, वो इतनी ज़ोर से क्यों चीख पड़ी। The mother was terrified, she was afraid that the cobra was sure to bite someone of her family. तो भाई माँ तो जानते ही हो माँ को, तो माँ बहुत ज़्यादा डर गई थी, सहम गई थी, और वो बहुत भयभीत होके कि क्या कोबरा उनके परिवार के किसी मेंबर को, सदस्य को काट लेगा, इसलिए वो बहुत चीख पड़ी बहुत तेज़ से। चलिए अब सेकंड सेक्शन में चलते हैं। उसमें पहला क्वेश्चन जो है, what made the old beggar happy. इसी बीच में जो ये सिलसिला चल रहा होता है, आपने अगर कहानी पढ़ी होगी तो उसमें एक भिखारी आती है, तो वो जो बूढ़ी औरत आती है उसका क्या होता है, वो खुश क्यों हो जाती है। तो the old beggar was happy because she considered the snake as god Subramanya, क्योंकि उसने उस क्या कहते हैं जो कोबरा आया हुआ है उसको भगवान सुब्रमण्य का नाम दे दिया। She said the householders were fortunate. अब तो उसने उल्टा ही बोल दिया कि भाई अब तो आप लोग को खुश होना चाहिए, आप लोग बहुत भाग्यशाली हो कि आपके घर सांप निकला हुआ है, कोबरा निकला हुआ है। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि इस चैप्टर में सुपरस्टिशियस जो पीढ़ी दर पीढ़ी जो चीज़ें ख्याल वाले होते हैं, है ना, वो चले आते हैं, तो उन सब चीज़ों के बारे में भी एक तरीके से यहाँ चर्चा की जा रही है। आप देख ही सकते हो कि इसको सांप को भी भगवान मानने लगे। अब आगे है कि what did the beggar women say, जो औरत थी, भिखारी औरत जो थी, उसने क्या कहा। She asked the householder not to kill the snake. उसने कहा कि भाई सांप को मत मारो। She promise to send a snake charmer to catch it. Snake charmer मतलब सांप पकड़ने वाला। उसने प्रॉमिस किया कि भाई देखो मैं जाती हूँ और एक सांप पकड़ने वाले को बगल में रहता है हमारे, वहाँ से उसको भेजती हूँ। अगला क्वेश्चन है कि why did the snake charmer look helplessly about. तो भाई जो सांप पकड़ने वाला आया था वो बिल्कुल निसहाय दिख रहा था, उसको दिक्कत क्यों हो रही थी, है ना, बेबस क्यों दिख रहा था वो।
तो आंसर ये है कि the snake charmer looked up helplessly about because there was no snake in sight. Sight मतलब दृश्य। कहने का मतलब कि जो सपेरा था, आई मीन कि स्नेक पकड़ने वाला था, वो एकदम से बेसहाय ऐसा इसलिए प्रतीत हो रहा था क्योंकि उसको आसपास तो कोई सांप ही नज़र नहीं आ रहा था। और उसका कहना ये भी था, he could catch the snake only if they showed it to him. भाई देखो मुझे सांप दिखाओगे तभी तो पकड़ूंगा, उसका ये कहना था, है ना। चलो अगला क्वेश्चन है कि why did they cut down all the plants and grass in the garden. उन्होंने वहाँ के सारे पौधों और घासों को जो गार्डन में थे क्यों काट दिया लोगों ने रात में, मतलब जिस समय सांप निकला तो उसी समय सब कुछ काट दिया उन लोगों ने। They cut down all the grass and plants in the garden so that the cobra had no place to hide itself. उन्होंने ऐसा इसलिए किया ताकि भाई कोबरा को कहीं भी जगह ना मिले कि वो छुप कर बैठ जाए, ठीक है। अगला question, cite instances from the lesson which shows the old mother's superstitious nature. तो मैंने अभी भी बोला आपको, जो अंधविश्वास चीज़ें होती है ना, तो वो नेचर, वो स्वभाव जो बूढ़ी औरत का था, वो चैप्टर में से ढूंढ के निकालिए और बताइए किस बात से आपको ऐसा लगा कि अंधविश्वास वाले बातें यहाँ पे की जा रही हैं। तो जब mother agreed with the old beggar that the cobra was god Subramanya, जब माँ थी घर की, उन वो जो है जब राजी हो गई इस बात से, बूढ़ी औरत की बात से कि भाई ये भगवान है, सुब्रमण्य भगवान है, she was, तो ये मतलब ये भी एक तरीके से कह सकते हैं कि ये आपका अंधविश्वास ही है। She was repentant that she had forgotten all about the promised Abhishek. Repentant का मतलब होता है पछतावा करना। तो वह एक बात पर पछताना, पछतावा करने लगी कि वो तो भूल ही गई थी कि उन्हों, उन्हें अभिषेक कराना था, मतलब कुछ पूजा पाठ करानी थी, वो भूल गई थी, इसी वजह से भगवान आए हैं उनको <laughs> सचेत करने के लिए भाई कि पूजा वगैरह कराओ, ऐसा करके। ये है अंधविश्वास। She gave wished she had put some milk in a pot for the cobra as a religious duty. तो भाई अपना धार्मिक कर्तव्य निभाने के लिए उन लोगों ने क्या किया, कोबरे के दूध पीने के लिए कटोरी में दूध रख दी। ये होता है अंधविश्वास, इससे नज़र आता है। अगला question, did Das in your opinion really catch the cobra, give reason. भाई आपके ओपिनियन में अगर आपने चैप्टर पूरा पढ़ा है, समझा है, तो आप बताओ कि दास ने क्या सांप को पकड़ा था सच में? अगर नहीं पकड़ा तो रीज़न दे दो। तो भाई देखो ऐसा है, हमने तो पढ़ा है और हमें पता है कि उसने, दास ने ऐसा कोई कोबरा नहीं पकड़ा था, है ना। ही जस्ट प्रिटेंडेड, प्रिटेंडेड मतलब ढोंग करना, यानी कि एक तरीके से लोगों को बहलाना फुसलाना। वो ढोंग कर रहा था, इस चीज़ का नाटक कर रहा था कि that the snake was in the pot. वो कह रहा था कि भाई घड़े में ना सांप रखा है, मैंने पकड़ लिया है। The cobra was seen coming out of the hole soon after Das had left with the pot. जैसे ही वो वहाँ से चला गया दास, सबको ये भरोसा दिला के भाई सांप को मैंने पकड़ लिया है, मैं ले जा रहा हूँ छोड़ने, है ना। सबका दिल जीत लिया उसने। उसके बाद से थोड़ी देर में पता चला कि सांप वहीं से एक बिल से निकल के आ रहा है बाहर से। तो ये हुआ। अगला क्वेश्चन है कि what impression of Das do you get from his episode.
from this episode. इस एपिसोड से यानी कि इस कहानी से आपको क्या पता चला कि दास का इम्प्रेशन है ना, कि दास के बारे में आपको क्या क्या पता चला वो बताइए। तो Das was an easy going person. Das जो था एक साधारण इंसान था। ही सर्क्ड वर्क, लेकिन एक चीज़ ये थी ना, वो काम चोरी बहुत करता था। सर्क्ड मतलब काम चोरी करना। But he was quite clever at inventing stories and making excuses. भाई ये उसके आ, कहते हैं ना कॉमन सेंस और प्रेजेंस ऑफ माइंड को देख के ये पता चलता है भाई कि बंदा जो था बहुत चालाक था और बहुत शातिर था कहानियाँ बनाने में और एक्सक्यूजेस बनाने में भी। चलिए लॉन्ग आंसर की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है पहला कि the neighbours who assembled to hear of cobra talk about several things, make a list of those issues they touch upon. What does the conversation suggest about the people's reaction when danger strikes? देखिए ये जो कहानी में एक मोड़ आया जिस समय जो पड़ोसी थे वो सारे असेंबल हो गए कि भाई क्या हो रहा है, कोबरा निकला है और भी बहुत सारी चीज़ें होने लगी। फिर आपको क्या करना है कि वहाँ पे इस कहानी का जो यहाँ पे पार्ट था उस समय के बात को ध्यान में रखते हुए आपको सारे इश्यूज़ को टच करना है और बताना है कि कन्वर्सेशन के दौरान क्या हुआ, आ, लोगों ने क्या क्या रिएक्शन दिए, क्या क्या सजेस्ट किया जब डेंजर आया, खतरे की घंटी बजी। तो जाहिर सी बात है ऐसे कुछ पॉइंट्स थे और मैं सारे चैप्टर के मतलब सारे आंसर को पढ़ूंगा अच्छे से। लेकिन एक बात बता दूं कि अगर आप लोग बोलते हैं कि आंसर बहुत बड़े बड़े होते हैं तो मैं बताता हूं आपको हर बार कि आंसर्स हमने पूरा पूरा कवर कर दिया है, मतलब एक भी चीज़ नहीं छोड़ी, ताकि आप इसमें से आंसर सॉर्ट आउट करो। और मैं एक बार और बोलता हूँ कि ये चैप्टर्स के Question Answers ही पढ़कर आपको आधा चैप्टर फिर से रिवाइज हो जाता है। तो ये आप पर डिपेंडेंट है कि आप इसमें से कितना आंसर छाट कर एग्जाम्स में लिखते हो। आप समझा करो इन सब चीज़ों को, इसमें से पॉइंट्स आप खुद बनाया करो। अगर हम सारी चीज़ें एकदम से टू द पॉइंट करके देने लगेंगे तो आप रटने वाली स्थिति में आ जाओगे। सो काइंडली डू दिस कि आप अपने हिसाब से आंसर लिखा करो, समझ लिया करो यहाँ पे और आंसर्स अपने हिसाब से लिखा करो। चलो आंसर पे चलते हैं। तो कौन कौन से पॉइंट थे जो हमें लगा कि जो नेबर्स जो असेंबल हुए थे तो कौन कौन से इशू पे टच किया उन लोगों ने। तो पहला है कि they talk about the laziness of Das. भाई जो नौकर था उसके मतलब आलसीपन पे उन्होंने सवाल उठाए। फिर scarcity of things during the war. और एक और चीज़ का जिक्र किया गया था, आप चैप्टर पढ़ोगे तो पता चलेगा कि उस टाइम पे ही वॉर चल रहा था, युद्ध चल रहा था, तो उसके रिगार्डिंग स्कारसिटी ऑफ थिंग्स, जो चीज़ें अवेलेबल होनी चाहिए वो अवेलेबल नहीं थी। स्कारसिटी मतलब कमी। तो जैसे कि उसने बोला ना कि मुझे ग्रास कटर नहीं मिल रहा था, तो जाहिर सी बात है कि वो हथियार वगैरह बनाने के लिए सारी चीज़ें तो यूटिलाइज हो गई थी वॉर में, तो इसलिए हो सकती है उसकी कमी पड़ गई हो। तो इस पर भी बात हुई उन लोगों की। और फिर ब्लैक मार्केटिंग, वॉर चल रहा था, चीज़ें सस्ते दाम पे तो रेगुलर रेट पे तो मिलेंगी नहीं, तो ब्लैक मार्केटिंग की जाती है ना, काला बाजारी। फिर they talk about the danger of snake bite in the world. फिर बच्चों ने भी जो वहाँ कॉलेज स्टूडेंट्स थे उन लोगों ने भी कुछ आंकड़े गिनाए कि भाई ऐसा होता है, स्नेक बाइट आजकल कितना हो रहा है वर्ल्ड में। तो ये सारी चीज़ों पे चर्चा की गई।
आगे देख लीजिए कन्वर्सेशन में और क्या क्या आया। The conversation suggest that when danger strike people like to blame someone. ये बात बिल्कुल सही है। आपने भी नोटिस किया होगा कि जब भी ऐसा कुछ खतरे की घंटी बजती है, आपके मोहल्ले में भी ऐसा अगर होता है, तो अक्सर क्या करते हैं लोग एक दूसरे को ब्लेम करना शुरू कर देते हैं। ये लोगों की बहुत ही अलग ही आदत है, है ना। They think if Das had cut the grass the cobra would not have come into the garden. अब उनका कहना ये है कि दास ने अगर सा-, घास काटी होती तो कोबरा आता ही नहीं गार्डन में। Das tries to defend himself because he has not been given a grass cutter. अब देखो दास उल्टा ही अपने आप को बचाने में लगा हुआ है। वो कहता है भाई मेरे को ग्रास कटर दिया ही नहीं तो मैं क्या करूँ, है ना। Then try to defend themselves by saying that they could not buy anything made of iron on account of war. अब उनमें ये बात भी छिड़ गई कि भाई देखो वो कुछ खरीद नहीं सकते थे क्योंकि वॉर चल रहा है। They then say how some people try to exploit the situation. They blame the merchants for indulging in black marketing and profiteering during scarcity of things. अब वही बात इसमें फिर से छिड़ गई कि भाई ग्रास कटर कैसे खरीदे, वॉर का टाइम है, ब्लैक मार्केटिंग चल रहा है, तो वो लोग तो इतने महंगे बेच रहे हैं कि हम खरीद ही नहीं सकते हैं। तो ये सारी बातों पे भी चर्चा हुई। फिर कॉलेज बच्चे से जो थे gives statistic about number of deaths cause by snake bite, सांप से सांप के काटने से कितने लोगों की डेथ हो रही है, इसके आंकड़े वो बच्चों ने गिना दिए। तो एक प्रॉब्लम हुई थी और उस पर इतने सारे टॉपिक्स कवर किए गए। अगर गली मोहल्ले के लोग जुड़ जाए तो ऐसा ही होता है। He makes the danger appear really threatening. बहुत खतरे की घंटी बजाते हुए ये चीज़ें बताई उन लोगों ने। The conversation suggest that when danger strikes people try to blame others, they look for scapegoats. तो वही बोला जा रहा है कि, अ, मतलब लोग वहाँ पे सॉल्यूशन नहीं निकालते हैं, एक दूसरे को ब्लेम करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, how do you react when your parents chide you for neglecting your duties. आपको कैसा लगता है जब आपके पेरेंट्स, है ना, आप अपना कर्तव्य नहीं करते हैं, उसके कारण आपके माता पिता आपको डांटते हैं, तो आपको, आपका क्या रिएक्शन, आपका क्या प्रतिक्रिया होती है। तो when my parents chide me for neglecting my duty I feel very bad. जाहिर सी बात है सब बुरा लगता है, लेकिन सही बताऊँ I don't feel very bad. ये भले ही मैंने आंसर में लिखा है, बहुत सारे लोगों का रीज़न होता है तो आ, इनके हिसाब से ही चलते हैं, but I, I don't feel very bad. Okay, answer के हिसाब से चलते हैं। I feel very bad, I don't confess that is my fault. मतलब अक्सर लोग क्या करते हैं कि वो कन्फेस नहीं करते हैं कि यार मेरे फॉल्ट नहीं है। Instead I try to blame it on circumstances और some obstacles that hindered me from doing my duty. तो लोग अक्सर क्या करते हैं कि अपने फॉल्ट को छुपाने के लिए वो ब्लेम करने लगते हैं कि यार उस समय ऐसा हो गया, बारिश हो गई, ये हो गया, वो हो गया, ऐसे टाइप के कुछ सर्कमस्टांसेस हम गिनाने लगते हैं कि भाई इस वजह से हमने अपना काम नहीं निभा पाया। I try to blame someone और समथिंग, ऐसा ही होता है ना। अगला question, read carefully the following utterances of Das. Utterances मतलब बातचीत, तो कुछ बातचीत जो हुई थी दास के लिए, तो उन सब के बारे में आप केयरफुली पढ़ो और उसका आंसर करो। There is no cobra, where is the snake, I have caught him in this, don't call me an idler hereafter. What do these utterances tell about Das character? ये सब पढ़ने के बाद हमें दास के कैरेक्टर के बारे में क्या पता चलता है, उसका आंसर करना है आपको। तो इसका आंसर है These utterances of Das shows that he was a leisurely man who would not be provoked into doing something. पहली बात तो ये कि वही इससे ये पता चलता है कि वो बहुत ही लेजी इंसान था और इन सबको करने के लिए उसका मन ही नहीं होता था। He refused to believe that there was a snake and when no snake was found, he said triumphantly, Where is the snake? तो वो इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं था कि भाई यहाँ पे कोई सांप भी है। और जब सांप नहीं मिला तो उसने बिल्कुल बेधड़क कहा कि सांप कहाँ है भाई, बताओ हमें। Still he felt that the inmates of the house were still afraid that the snake was there, so he thought of a clever, clever plan. उसके बावजूद जब उसे लगा कि भाई कहाँ घर के लोग जो है ना, जो निवासी हैं वहाँ के, बहुत ही परेशान हैं, बहुत ही डरे हुए हैं कि भाई स्नेक है कहाँ, तो उसने बहुत ही चालाक प्लान के बारे में सोचा। वो प्लान क्या था? He pretended to have caught the snake in a pot. उसने ऐसा नाटक किया, ऐसा ढोंग किया कि भाई उसने सांप को पॉट में पकड़ लिया है। He won the admiration of all. उसने सबकी एडमिरेशन, मतलब सबने उसको प्रशंसा की, उसके प्रशंसा का पात्र बन गया। He asserted that he was not an idler. Idler मतलब बिना काम करने वाला, चुपचाप खाली बैठने वाला। उसने ये चीज़ प्रूव कर दिया कि भाई देखो मैं चुपचाप नहीं बैठता, सारे काम मैंने करे, है ना। He prove that he was an intelligent man and could achieve single handedly what they they all together could not do. उसने ये भी प्रूव कर दिया कि बहुत बुद्धिमान है और उसने सारा काम अकेले कर लिया जो कि सारे लोग मिलकर नहीं कर पा रहे थे, सांप को पकड़ने का काम, है ना। His plan had almost succeeded. उसका प्लान तो लगभग सक्सीड हो गया था। But the cobra was seen and luckily it went out of the gate and disappeared. तो लेकिन उसका प्लान फेल कब हो गया कि भाई कोबरा वहाँ निकला और गेट से होते हुए बाहर डिसअपियर हो गया, गायब हो गया। Das must have asserted that he had actually caught a snake and there must have been a couple of them in the garden. दास ने ये भी अश्योर कर दिया था कि भाई सांप तो मैंने कट पकड़ लिया है, और Das must have asserted that he had actually caught a snake and there must have been a couple of them in the garden. मतलब और भी सांप हो सकते हैं, ऐसा उसने निश्चित रूप से बता भी दिया था। अगला क्वेश्चन है कि does the story throw any light on how people face with sudden danger behave. तो ये कहानी क्या इस बात पर प्रकाश डालती है कि अचानक खतरा आने पर लोग कैसा व्यवहार करते हैं? हाँ बिल्कुल। Yes, the story throws light on people's behaviour when they are faced with sudden danger. जाहिर सी बात है जब डेंजर खतरा आता है तो लोग किस तरीके उनके व्यवहार में चेंज आता है, वो सारी चीज़ें बताई गई यहाँ पे। When the inmates of the house learned that a cobra had slipped into their garden, they were scared. वो डर गए। They felt there was a real danger to their lives. वो डर गए कि उनकी ज़िंदगी के लिए खतरे की घंटी बज चुकी है। Neighbours also felt threatened by the presence of a cobra. जो आस पड़ोस के लोग थे वो भी डर गए थे कि कोबरा के प्रेजेंस से, right. They too came and join the family. वो भी आके जुड़ गए लोगों के साथ, फैमिली के मेंबर के साथ। They blamed poor Das for inviting the trouble because the garden was overgrown with grass and weeds. उन्होंने दास को, नौकर को बुरा भला बोलना शुरू कर दिया कि भाई उसी की वजह से घास वगैरह जो बढ़ गई है, सांप इसलिए घुस गया है। But in the time of emergency they did what they had not done and would have never care to do. मतलब उसी बीच में, उस इमरजेंसी में जो चीज़ उन लोगों ने आज तक नहीं की थी वो काम किया। क्या भाई घास वगैरह काटी जो कि वो नहीं करते थे। They clear the garden of every blade of grass, bushes and weeds in matter of few hours. थोड़े ही घंटों में, थोड़े ही घंटों में उन्होंने सारा कुछ साफ कर दिया। In the face of sudden danger people get united and do wonders. जाहिर सी बात है, इससे ये सीख मिलती है कि भाई जब डर का समय आता है, भयभीत हो जाते हैं लोग, है ना, डेंजर, खतरे की घंटी बढ़ती है, तो लोग मिलकर काम करते हैं और वंडर्स यानी कि अद्भुत कार्य करते हैं। अगला क्वेश्चन है, narrate in brief the people's attempt to catch the cobra. आप ब्रीफ में आंसर करिए कि कै-, कैसे कोबरा को पकड़ा गया। The family and their neighbours felt threatened by the presence of cobra in the garden. पहले वो डर गए थे फैमिली मेम्बर। मैं अब दोबारा नहीं रिपीट करूंगा ज़्यादा क्योंकि ये चीज़ें सारी आपने ऑलरेडी पढ़ रखी है। फिर भी जब क्वेश्चन आएगा तो वो थोड़ा ना देखेंगे कि पिछले वाला क्वेश्चन आपने इसी से रिलेटेड था। क्वेश्चन में तो पूरा आंसर ब्रीफ करना पड़ेगा क्योंकि लॉन्ग आंसर है। तो जब, अ, सांप निकला तो सारे लोग भयभीत हो गए थे, आस पड़ोस के लोग भी भयभीत हो गए थे। Grass, weeds, bushes and other plants had remained neglected for a long time. बहुत समय से ये सब चीज़ें छोड़ दी गई थी, इसलिए वो बढ़ गए थे घास वगैरह। दे ब्लेम दास, उन्होंने दास को ब्लेम किया, अपने नौकर को, क्योंकि उसने अपनी, अ, मतलब नज़रअंदाज किया था, नेग्लिजेंस, उसके नज़रअंदाज के लिए उनको उसको ब्लेम किया। But it was no use, उसका कोई मतलब नहीं बना। The cobra had numberless place to hide, क्योंकि कोबरा के लिए जगह बहुत सारी थी छुपने के लिए ना। So they decided to find it and kill it. तो उन्होंने उसे पकड़कर मारने की कोशिश की। They tucked up their dhotis and armed themselves with bamboo sticks, crowbars, knives, etcetera. जो सो जो सारे लोग वहाँ पे इकट्ठे हुए थे पड़ोस के, सब लोगों ने धोती वोती अपना चढ़ाया, फिर चल पड़े काम करने के लिए, सफाई करने के लिए, बहुत सारे हथियार वगैरह लेके। And began to clear the garden of every blades of grass. घास की मतलब हर एक गा-, घास को कतरा कतरा करना चाहते थे, उन्होंने काट भी दिया। They handed a bamboo stick to Das also. उन्होंने बम, एक लाठी जो होती है दास को भी दिया। But he simply bit the foliage. बस लेकिन वो एक बात बताएं तो वो बस काम टार रहा था। कौन? Das. But the man cut down every creepers, uprooted every plants and weed. लेकिन जो लोग थे वहाँ पे उन्होंने सब कुछ काट कूट दिया। The lawn was soon laid bare. थोड़ी देर में पूरा सन्नाटा पसर गया, पूरा मतलब खाली वीरान पड़ गया। But there was no sign of cobra. Cobra फिर भी नहीं मिला। They were tired and went into the veranda to relax. वो वरेंडा में चले गए और सारे लोग थक के आराम करने लगे। But Das was happy, he said didn't I tell you there was no snake. तो लेकिन वो खुश था क्योंकि उसने कहा कि मैंने बोला था ना सांप नहीं है यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि narrate in brief what the snake charmer tells about the catching and snake.
ब्रीफ, संक्षेप में बताइए कि स्नेक चार्मर ने क्या बोला सांप पकड़ने के बारे में। तो the snake charmer said catching a snake was easy. सांप पकड़ना बहुत आसान है, उसने बोला। He said he had power over a snake. उसकी, उसको मतलब शक्तियाँ प्राप्त हैं जिससे वो सांप को पकड़ सकता है। When asked how he caught it, जब पूछा गया कि भाई तुम कैसे पकड़ सकते हो, he swooped on a hypothetical snake on the ground and demonstrated the act. उसने एक सांप को पहले से ही जो रखा था उसके बारे में उसको सामने रख के उस पर मतलब अपना करतब दिखा के लोगों को समझाने की कोशिश की। But when it came to actual catching the cobra, he said he could not catch it only if they would show him where it was. तो उसने यही बात बोला कि भाई देखो जब रियल कोबरा पकड़ने की बात आई ना तो उसने कहा कि देखो मैं ऐसे नहीं पकड़ सकता क्योंकि जब तक मैं देखूंगा नहीं तब तक मैं आ, उसको कैसे पकड़ सकता हूँ। तो ऐसे करके ये सारे क्वेश्चंस खत्म हुए। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। फिर भी कोई क्वेरी रहती है मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछें। और एक और चीज़, अगर आप मुझसे ट्यूशन्स वगैरह ऑनलाइन ट्यूशन्स लेना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home stay safe. Thank you, thank you so much.